हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर NTPC Ltd Recruitment 2020 जो प्रोफाइल है वो Diploma Trainee या इंजीनियर, ये है प्रोफाइल। एग्जाम पैटर्न हम देखेंगे, सिलेबस क्या है वो हम देखेंगे, एग्जामिनेशन फ़ी क्या है, राइट, और सैलरी स्ट्रक्चर जो है आपका स्टार्टिंग में जो प्रोबेशन पीरियड है, because ये परमानेंट जॉब है इस पर, राइट, जो आपका दो साल का प्रोबेशन पीरियड होगा उसमें आपकी जो सैलरी होगी in hand twenty four thousand rupees per month होगा, राइट। और हम इसमें जानेंगे कि आपका जो वैकेंसीज कितनी है, राइट, क्योंकि ये चार डिफरेंट डिफरेंट जो है ऑर्गेनाइजेशन, चार डिफरेंट डिफरेंट जो है आपका स्ट्रीम में वैकेंसी निकली हुई है। तो हम देखेंगे कैसे फॉर्म फिल करना है। उससे पहले अगर आप ई education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे, राइट दोस्तों। और वीडियो के लास्ट में जो आपको तीन और नोटिफिकेशन मिलेगा जो कि डिप्लोमा और बीटेक होल्डर के लिए होगा, राइट। तो आपके पास चार नोटिफिकेशन है, राइट, एनटीपीसी का एक हो गया और तीन और नोटिफिकेशन आपको मिलेगा डिप्लोमा और बीटेक होल्डर के लिए। तो आपके पास चार ऑप्शन है, चारों में अप्लाई कीजिए, एटलीस्ट वन में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। ये देखिए NTPC Ltd में जो है inviting diploma engineers, right, mining project है झारखंड में, राइट, उड़ीसा में, राइट, ये सब जगह पे जो है इसमें लोकेशन दिया गया है। पकरी बरवादी कोल माइनिंग प्रोजेक्ट झारखंड में है, उसके बाद झारखंड में एक और है, उसके बाद उड़ीसा में है, ये सब जो है लोकेशन छत्तीसगढ़ में है। तो यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है Diploma Trainee का। स्टार्टिंग में आपको टू ईयर के लिए, जैसे कि माइनिंग में फोर्टी जो है वैकेंसीज है, मैकेनिकल के लिए ट्वेल्व, इलेक्ट्रिकल के लिए टेन, माइन सर्वे के लिए आठ, राइट। जो आपकी जो है टू ईयर का प्रोबेशन पीरियड होगा, आप देख सकते हैं, undergo training for a period of two year at various NTPC coal mining site, right. उसके बाद इस दौरान आपको जो सैलरी मिलेगी ट्वेंटी फोर थाउजेंड मिलेगी। After that completion of probation period, notice period, तो उसके बाद आपकी जो सैलरी होगी ग्रेड सेवन पे होगी, राइट। उसके इसमें एज दिया गया है, मिनी जो अपर एज है ट्वेंटी फाइव ईयर दिया है, राइट। और जो है एस सी एस टी जो है और डिसेबल पर्सन उनके लिए फाइव ईयर एक्स्ट्रा दिया है, और जो ओ बी सी कैंडिडेट है उनके लिए थ्री ईयर एक्स्ट्रा दिया गया है, राइट। अब देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है माइनिंग के लिए जो है diploma in mining, mining and mine surveying engineering with minimum seventy percent marks, तो माइनिंग के लिए ये हो गया। उसके बाद इलेक्ट्रिकल के लिए full time regular diploma in and या फिर electrical and electronics engineering with minimum seventy percent marks. Mechanical के लिए भी सेवेंटी परसेंट मार्क्स रखा गया है, डिप्लोमा इन मैकेनिकल या production engineering with seventy percent marks. Mine survey Full time regular diploma in mine survey, diploma in mining engineering, diploma in mining and mine surveying with minimum 70% marks, right. इसमें देखिए जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस है, इसमें जो आपका टू सिलेक्शन प्रोसेस होगा, दो रिटन एग्जामिनेशन होगा। फर्स्ट में जो है आपका नॉन टेक्निकल पेपर होगा और सेकंड में आपका टेक्निकल पेपर होगा, और दोनों पेपर जो है आपका सीबीटी होगा, एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन होंगे, वहाँ निगेटिव मार्किंग भी होगा। फर्स्ट स्टेज में 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, जिसमें कि general English, quantitative aptitude, reasoning, right. और ये दो घंटे में आपको 120 क्वेश्चन सॉल्व करना होगा। Every question will carry one mark. अगर आपका गलत होता है तो आपका निगेटिव मार्किंग होगा 0.25%, राइट। अब देखिए इसमें जो फर्स्ट राउंड है, जैसे कि आपकी टोटल वैकेंसी 70 है, 70 वैकेंसी है तो आपका 700 सेलेक्ट किया जाएगा सेकेंड राउंड के लिए। और जो सेकेंड राउंड में टेक्निकल क्वेश्चन होंगे, 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, जिसको कि आपको दो घंटे में सॉल्व करना होगा, और every question will carry one marks, और इसमें जो है आपका 25% नेगेटिव मार्किंग है, राइट। उसके बाद इसमें कोई इंटरव्यू नहीं है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा एंड then फिर joining as a trainee, diploma trainee, right. उसके बाद देखिए इसमें जो है सर्विस बॉन्ड है आपका वन लाख का जो है आपको सर्विस बॉन्ड करना पड़ेगा, because कि आप छोड़ ना दें, राइट। इसमें जो है आपका टू ईयर के लिए ये होगा, थ्री ईयर के लिए होगा, minimum period of three year, ये इसमें क्लियरली मेंशनड है, राइट। इसमें जो है आपका one lakh rupees for general OBC और economic weaker section, fifty thousand rupees plus GST, SC, ST, PWD candidate to serve the company for minimum period of three year after completion of training. तो मतलब आपको फाइव ईयर तक, टू ईयर का ट्रेनिंग पीरियड है, थ्री ईयर आपको एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ेगा एंड uh, आपको तब तक रहना पड़ेगा, अदरवाइज आपका जो है ये मनी जो है लैप्स हो जाएगा, राइट। इसमें देखिए आपका जो है how to apply, आपको जो है तेईस नवंबर से स्टार्ट हुआ है और बारह दिसंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। आप जो है ये देखिए N T P C careers dot net पे जाके आप अप्लाई करेंगे, राइट। एग्जामिनेशन फ़ी जो है थ्री हंड्रेड रुपीज़ है जनरल ओबीसी और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए। S C S T P W D ex serviceman female candidate के लिए कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी नहीं है। आपको हार्ड कॉपी जो है आपको बिल्कुल सेंड नहीं करना है, राइट। इसमें जो आपको जो एक चलान जनरेट होगा एस बी I के ब्रांच में जाके आप जो है अकाउंट डिटेल यहाँ दिया गया है इन द फेवर ऑफ जो है यहाँ पे ये देखिए ब्रांच कोड दिया गया है ना, एन टी पी सी जो है आप जो फॉर्म फिल करोगे वहाँ एक चालान जनरेट होगा, उसको जाके आप जो है डीडी बना लीजिएगा एस बी I के ब्रांच में, तो वो हो जाएगा। आ, उसके थ्रू आप जो है वहाँ पे जर्नल नंबर जो होगा वो आप फिल कर दीजिएगा ऑनलाइन पे कर, ऑनलाइन जब आप जो है एप्लीकेशन फ़ी पे भरोगे, राइट।
कोई भी आपको यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, हार्ड कॉपी सेंड नहीं करना है, बट सेव रखना है अपने पास, राइट। उसके बाद देखिए इसमें जो है कोई भी आपको टी ए डी ए नहीं मिलेगा during the attending the like written examination. Last date जो है 12 दिसंबर है। लास्ट वीक ऑफ दिसंबर में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में आपका फर्स्ट पेपर हो जाएगा और downloading the admit card the last week of January हो जाएगा सेकंड पेपर के लिए, और सेकंड पेपर जो है फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में हो जाएगा। तो ये है ओवरऑल इस नोटिफिकेशन का ब्रीफ डिस्कशन हमने किया, राइट। और जो है इसमें अगर कोई डाउट हो तो डेफिनेटली आप कमेंट कीजिए, राइट। और अभी जो है तीन नोटिफिकेशन जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है इसमें भी आप देख सकते हैं, इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट दोस्तों। So all the best for your selection process. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, तो इसको और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video दोस्तों।